Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल बेहतरीन फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। कोने से क्यों आई समझ गए ना, नया टॉपिक शुरू करना है, class Aves. इसको आप Aves भी कहते हैं, एप्स मत कह देना because वो ह्यूमन जैसे होते हैं, तो एप्स नहीं Aves, Aves Aves कुछ कहो जो मन करे तुम्हारा। तो class Aves के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। बहुत इंटरेस्टिंग क्लास है क्योंकि एक्चुअली ये आपके जैसी है, ठीक है। आ, इसके बहुत सारे कैरेक्टर ऐसे हैं जो ह्यूमन बीइंग के जैसे होते हैं, मैमल्स के जैसे होते हैं। अभी तक आप लोगों ने ऐसे एनिमल्स पढ़े जो लैंड में, वाटर में रहते हैं। इंसेक्ट जो है, सिर्फ आपने वही एक इनवर्टिब्रेट पढ़ा था जो उड़ता है, ठीक है। वर्टिब्रेट में तो आपने अभी तक किसी को उड़ने वाला नहीं पढ़ा, आपने सिर्फ चलने वाला पढ़ा है। ड्रैको वैको मैंने पढ़ा है पर एक्चुअली उड़ती नहीं है वो, ठीक है। तो अब आप एक्चुअली ट्रू फ्लाइंग एनिमल्स के बारे में इसमें पढ़ने वाले हैं कि वो एनिमल्स जो उड़ते हैं उनको आप Aves के अंदर पढ़ोगे, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है इस चीज के लिए, टेंशन मुझे दे दो, सारी सारी चिंताएं मुझे दे दो, और बिल्कुल दिल और दिमाग खोलकर Aves की ओर देखते हैं। पहला एक्सक्लूसिव कैरेक्टर, अभी तक आप लोग किसी भी क्लास में कोल्ड ब्लडेड के बारे में नहीं, वार्म ब्लडेड के बारे में नहीं पढ़ रहे थे। अभी तक आपने Reptilia, Aves, Amphibia, Reptilia, Pisces, Amphibia, इन सब में आपने कोल्ड ब्लडेड पढ़ा था। पर अब से आप पढ़ेंगे पता है क्या है, वार्म ब्लडेड। समझ में आई बात? वार्म ब्लडेड एनिमल होते हैं बर्ड्स। बर्ड्स जो होती है ना, कंटिन्यूअसली खाना खाती है, ओके। अच्छा, बहुत सारे लोग ये कमेंट में लिखते हैं lecture starts at three. No, lecture पहले लाइन से स्टार्ट हो चुका है, ओके। तो बर्ड्स को अगर आपने देखा होगा तो कंटिन्यूअसली चुगती रहती, कंटिन्यूअसली खाना खाती हैं। और मैंने जब आपको एक्टोडर्म और एंडो, एक्टोथर्मिक और एंडोथर्मिक के बारे में पढ़ाया था, जब कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड के बारे में पढ़ाया था, मैंने तब भी आपको सिखाया था कि वार्म ब्लडेड बनना कोई आसान चीज नहीं है। पर अगर आप एक बार वार्म ब्लडेड बन गए ना बच्चों, तो इसका मतलब क्या है कि हम एक डेवलप्ड कैरेक्टर, एक डेवलप्ड जो है एंसेस्ट्री की ओर बढ़ रहे हैं। समझ में आई बात? होम्योथर्मिक बनने के लिए आपको क्या लगता है कि कोई आसान प्रोसेस हमने फॉलो किया है? नहीं। होम्योथर्मिक बनने के लिए भी कंटिन्यूअसली नीड एनर्जी। समझ में आई बात? अब तुम खुद सोचो कि बाहर इतनी ठंडी है, इतनी ठंडी है, इतनी ठंडी है, फिर भी तुम्हारा टेम्परेचर 37 बना हुआ है ना। इसका मतलब ये कि किसी चीज को कंजर्व करने के लिए भी एनर्जी निकालनी पड़ती है और किसी चीज को तोड़ने के लिए, बाहर निकालने के लिए भी एनर्जी लगानी पड़ती है।
इसका मतलब ये कि अगर आप होम्योथर्मिक हैं तो आपको वो बनने के लिए you have to spend so much energy. आई बात समझ में? कोल्ड ब्लडेड के साथ ये टेंशन नहीं है, बाहर है तो दन्ने से बॉडी को चेंज कर लेते हैं, बॉडी को मेंटेन करना इज वेरी डिफिकल्ट। तो एक्चुअली होम्योथर्मिक बनने के लिए, वार्म ब्लडेड बनने के लिए they always need to eat every time. खाते रहो, खाते रहो, खाते रहो, क्योंकि खाओगे तो एनर्जी मिलेगी और होम्योथर्मिक बनने में आसानी मिलेगी। फोर चैम्बर हार्ट है जो कि रेप्टिलिया से शुरू हो गया है। बर्ड्स में बहुत सारी ऐसी एंसेस्ट्री है जो कि रेप्टिलिया से है, जैसे इनके पैर में स्केल्स होते हैं जो कि ये बताते हैं कि रेप्टिलियन एंसेस्ट्री है, रेप्टाइल से आए हैं। ओके, आई बात समझ में? तो ये नीट का क्वेश्चन भी हो सकता है कि बताइए बर्ड्स में ऐसे कौन से कैरेक्टर हैं जो रेप्टाइल से आए। So they have scales on their legs जो कि रेप्टिलियन एंसेस्ट्री को बताते हैं। ठीक है, शुरू करें आगे बात। चलिए आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स, किसी भी चीज को पढ़ने से पहले we always starts with the general characteristics. So let's start the general characteristics of the bird, पक्षी पंछी। ठीक है, ओहो अभी तक हाईलाइटर ही सिलेक्ट है, सो लेट्स स्टार्ट। ओहो हो, चलो बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से देखते जाना बस। सबसे पहला कैरेक्टर हम लोग बात करते हैं हैबिटेट। बॉडी से भी पहले मैं आपको बताती हूँ हैबिटेट। ठीक है, देखिए हैबिटेट की बात करें तो पक्षी आपको कहाँ दिखाई देते हैं? पक्षी हमको उड़ते हुए दिखाई देते हैं, दे आर वॉलेंट। ठीक है, अगर कोई उड़ता है तो उसको कहते हैं वॉलेंट। तो पक्षी हमेशा हमको कैसे दिखाई देते हैं? उड़ते हुए दिखाई देते हैं। बहुत सारे पक्षी ऐसे होते हैं जो पानी में रहते हैं, ठीक है, बहुत सारे पक्षी ऐसे रहते हैं जो कि रेगिस्तान में रहते हैं। तो पक्षी जो होते हैं ना वो हमें हर जगह दिखाई दे सकते हैं। ठीक है, ओके, तो कोई टेंशन नहीं है। हैबिटेट अगर हम लोग बात करें तो they can live everywhere, mostly they are flying, but many of the birds, बहुत सारे बर्ड्स ऐसे होते हैं जो फ्लाई नहीं कर सकते, जैसे कि कीवी। ओके, तो बहुत सारे बर्ड्स जो होते हैं वो फ्लाई करते हैं, बहुत सारे क्या मैक्सिमम बर्ड्स जो होते हैं वो फ्लाई करते हैं, पर कुछ बर्ड्स जो होते हैं वो फ्लाई नहीं कर सकते, जैसे कि कीवी। ठीक है, तो हैबिटेट की बात करें तो एवरीवेयर, ये लैंड में भी रह सकते हैं, वाटर में भी रह सकते हैं, उड़ भी सकते हैं, नहीं भी उड़ सकते। ठीक है, अब अपन लोग बात करते हैं, अब मैं एक और कैरेक्टर यहीं पे अभी लिख देती हूँ, दे आर होम्योथर्मिक। ठीक है बच्चों, ये कैसे होते हैं? दे आर होम्योथर्मिक. ठीक है, होम्योथर्मिक का मतलब ये है कि दे आर वार्म ब्लडेड. कैसे होते हैं ये? वार्म ब्लडेड होते हैं। बॉडी का टेम्परेचर जो होता है वो मेंटेन करके रखते हैं। ओके, बाहर ओला पानी गोला कुछ भी गिरते रहे, अपने को भैया ऐसा है कि मेंटेन करके रखना है। ठीक है, बॉडी देखिए, रेप्टाइल्स में आपको जो है नेक दिख गई थी तो कोई टेंशन नहीं है। दे ऑल्सो हैव हेड, ठीक है। Look at this beautiful bird, मान लो इसका नाम है चिंकी, तो चिंकी के पास जो है भैया हेड है। लुक एट दिस, जहां पर आईज वाइज आपको दिख रही है, ये क्या है, इसका हेड है। Chinki has a head and Chinki की गर्दन भी दिख रही है, ब्यूटीफुल है चिंकी, ठीक है। तो इन चिंकी की हेड भी है और चिंकी की नेक भी है। चिंकी का ये पूरा एरिया जो है, ये देखिए ट्रंक है ये, और चिंकी की एक ब्यूटीफुल टेल भी है। तो बॉडी जो है वो हेड, नेक, ट्रंक, टेल सब में डिवाइड होती है। They have well developed neck, ठीक है ना। अच्छा एक चीज और बता दूं मैं आपको, कभी भी अगर आप अपनी बर्ड्स को देखेंगे, देखिए मैं एक्स्ट्रा पॉइंट्स जो है ना वो सब यहाँ बताते चल रही हूँ, तो कोई टेंशन नहीं लेना है, ओके। बर्ड्स को अगर आप देखेंगे तो मुंडी ऐसे हिलती है उनकी, ठीक, done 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 done, ऐसी ऐसी मुंडी हिलती रहती है, सर जो होता है हिलता रहता है। क्यों हिलता रहता है? क्योंकि जो इनका जो पहली वर्टिब्रल कॉलम की वर्टिब्री है, ठीक है, वर्टिब्रल कॉलम जो रीढ़ की हड्डी होती है ना, पहली वर्टिब्री इज एटलस, दूसरी इज एक्सिस, तो ये जो है ये काफी मूवेबल होती है, जिसकी वजह से ये हर जगह जो है मुंडी को हिलाने में मदद करती है। तो इनका जो हेड होता है वो हाईली मूवेबल होता है, बहुत तेजी से मूव कर सकता है। क्यों मूव कर सकता है? क्योंकि इनको खाना बहुत ज्यादा चाहिए, तो जल्दी जल्दी देखते हैं कि भैया खाना कहाँ मिल रहा है, नहीं तो मर भी सकते हैं, ठीक है। आई बात समझ में ना। The body is covered with soft feather is called as plumage, ठीक है, प्यूमेज, ओके। ध्यान समझिए कि कोई भी बर्ड है, फेदर तो जो है इसका जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स है, तो किसी भी बर्ड में फेदर तो होगा ही, तो कोई टेंशन तो इसमें लेना ही नहीं, फेदर तो सब में ही पाया जाएगा ना। अब अपन बात करते हैं स्केल्स। स्केल्स वैसे इनकी बॉडी बात कर रहे हैं, बॉडी में सारी हेडिंग्स आएंगी कि स्किन कैसी है, स्केल्स कैसा है। बॉडी में स्केल्स नहीं होते, बस इनके लेग्स में स्केल्स होते हैं, ठीक है। लेग्स में स्केल्स होते हैं और लेग्स में स्केल जो होते हैं ये आपको पता है क्या बताते हैं, ध्यान से समझिए। लेग्स में स्केल जो होते हैं वो बताते हैं रेप्टिलियन एंसेस्ट्री को, ठीक है। क्या बताते हैं भाई साहब? रेप्टिलियन एंसेस्ट्री को। ये क्वेश्चन ना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये क्वेश्चन नीट में आता है या आ सकता है, तो इसको ध्यान से देखेंगे। तो इनकी बॉडी में वैसे तो स्केल्स में स्केल्स है नहीं, कोई टेंशन वेंशन है नहीं, पर इनकी बॉडी में लेग्स में स्केल्स प्रेजेंट हो सकते हैं, जो कि ये बताते हैं कि एक्चुअली जो aves आए हैं ना, जो aves आए हैं वो एक्चुअली रेप्टाइल से आए हैं, कोई भगवान नहीं है। तो हर किसी एक क्लास का इवोल्यूशन पिछली क्लास से ही होता है, ठीक है। स्किन की बात करते हैं, स्किन जो है वो ड्राई है और इसकी विदाउट ग्लैंड्स है। पर अब आप मेरी बात को ध्यान समझना, इनकी जो पूंछ वाले ये वाला जो एरिया होता है, लुक एट दिस एरिया, यहाँ पर एक ग्लैंड होती है, ध्यान से समझेंगे, it is called as uropygial gland.
ध्यान से समझिए, यूरोपाइजियल ग्लैंड दिख रहा होगा, मैं ये उम्मीद कर रही हूँ। तो इनके पीछे जो है ना, पूंछ के पास बच्चों एक ग्लैंड होती है which is called as uropygial gland. Uropygial gland जो होती है ये मॉडिफाइड ऑयल ग्लैंड है। क्या है आपको? मॉडिफाइड ऑयल ग्लैंड। ध्यान से समझेंगे, it is the modified oil gland. फिर से समझे, इनके पास कोई ग्लैंड व्लैंड नहीं है, ओके, कोई ग्लैंड नहीं है स्किन में। इनका जो पूंछ वाला एरिया होता है उस पूंछ वाले एरिया पे एक मॉडिफाइड ऑयल ग्लैंड होती है जिसे हम यूरोपाइजियल ग्लैंड कहते हैं, ठीक है। अब तुमने कभी देखा होगा कि हमेशा जब बर्ड बैठी रहती हैं किसी भी जगह पे, तार वार में बैठी रहती है, तो हमेशा अपने पूंछ की ओर अपनी मुंडी करती हैं, ऐसे ऐसे पीछे घुमा घुमा के करती है। आपको पता है वो क्या करती हैं? कभी सोचा आपने, कभी दिमाग लगाया है कि बर्ड क्या पागल है क्या, ये क्यों ऐसे पूंछ की ओर हमेशा अपना मुंडी लगाती रहती है? कभी सोचा है? सोचो। ये जो पूंछ के पास इनकी यूरोपाइजियल ग्लैंड होती है जो कि एक ऑयल ग्लैंड है, ये क्या करती, क्या करती है, पीछे ले जा ले जाके अपने मुंह को यहाँ पूंछ के पास ऑयल ले लेती हैं, उसके बाद वो जो है बढ़िया स्प्रेड करती हैं पूरी बॉडी में, क्योंकि पूरे बॉडी में तो ग्लैंड है नहीं। अब थोड़ा स्मूथ तो बॉडी को बनाएंगे ही भैया, तुम भी तो ठंडी में तेल वेल लगाते हो कि नहीं लगाते हो, तो वैसे ये भी हैं। ये क्या करते हैं, अपने मुंडी को पीछे ले जाते हैं और जो यूरोपाइजियल ग्लैंड जो ऑयल प्रोड्यूस कर रही है उसको ले लेते हैं और पूरे स्किन में स्प्रेड करते हैं अच्छे से, ठीक। तो इस, इसलिए बर्ड जो होती है वो हमेशा ऐसे ऐसे पीछे पीछे करती रहती है, स्प्रेड करने का काम, ठीक है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं किसकी, now we are talking about the limbs, ठीक है। देखिए कितने पेयर लिम्स हैं आपको, किसी भी बर्ड में आपको चार पेयर लिम्स दिखते हैं क्या? देखा है कभी आपने? नहीं दिखेंगे, क्योंकि ये टेट्रापोड है तो डेफिनेटली इनके पास चार लिम्ब तो होने चाहिए थे। पर इनकी बॉडी में जो पहले वाले लिम्स होते हैं, क्या होते हैं बच्चा लोग, पहले वाले जो लिम्स हैं वो मॉडिफाई हो जाते हैं। समझ गए आप मेरी बात को कि जो पहले वाले लिम्स होते हैं वो हो जाते हैं modified into what, into wings. अब विंग्स में मॉडिफाइड हो जाते हैं तो क्या करने का काम करेंगे, उड़ने का काम करेंगे। समझ में आई बात? तो इनके पास जो होते हैं they they have limbs, they have, they are tetrapod, so they should have four limbs, but the thing is the four limb is modified into the feathers और विंग्स, ठीक है। वो किसमें मदद करते हैं, उड़ने में, इधर उधर उधर चलने फिरने में मदद करते हैं। ना हिंड जो, अ, विंग होते हैं वो किसमें मदद करते हैं, जो ऐसे पकड़ने में, चलने में, कूदने में, पकड़ने में, लटकने में, चुगने में, ठीक है, किसी को भी, अ, जो है धक्का मारने में, इन सब चीजों में मदद करते हैं। जो पैर होते हैं, जो ट्रू पैर होते हैं इनके, ठीक है, उनके पास। उसके बाद हम बात करेंगे, अ, जो पैर होता है इनके, उनके पास फोर क्लॉड होते हैं, ठीक है, ऐसा चार आपको क्लॉड लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देगा इनके पैर में। So they are tetrapod, but the fore limb is modified into the wings and hind limb have the four clawed structure. आगे बढ़े, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अच्छा, आपको पता है कि जो बर्ड की स्टडी होती है उसको अपन लोग क्या कहते हैं, कभी सोचा आपने? बोलो। उसे आप कहते हैं ऑर्निथोलॉजी। ठीक है, बर्ड की स्टडी को हम लोग कहते हैं ऑर्निथोलॉजी। ठीक है, बर्ड की नेस्ट होता है उसको कहते हैं नीडोलॉजी। अगर एनआईडीओ है तब तो नेस्ट की स्टडी, और अगर सीएनआईडीओ है तो सिलेंट्रेट की स्टडी। ठीक है, एंडोस्केलेटन बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत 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 इंपॉर्टेंट। देखो मेरे प्यारे बच्चों, क्या समझा रही हूं, बिल्कुल कान खोल के सुनना, क्योंकि जहां आपने, क्योंकि मेन पार्ट यही है बर्ड का। ठीक है, एक जो सबसे मेन पार्ट है वो एक्चुअली बर्ड का यही है, ध्यान समझना, बिल्कुल ध्यान से क्या बोल रही हूं मैं। बर्ड को हमेशा अपनी बॉडी को एकदम लाइट वेट बनाना होता है। समझ में आई बात? लाइट वेट बनाने का मतलब ये है कि इनको हवा में उड़ना है, और अगर हवा में उड़ना है मतलब अगेंस्ट द ग्रेविटी जाना है। जाना है कि नहीं जाना है? अब अगर अगेंस्ट द ग्रेविटी जाना है, अब अगर जैसे मैं हूँ, मान लो अगर मेरा वजन डेढ़ सौ किलो है, अगर मेरा वजन डेढ़ सौ किलो है तो क्या मैं ग्रेविटी छोड़कर ऊपर उड़ सकती हूँ? धम्म से गिरूंगी, चोट वोट अलग लग जाएगी, हड्डी वड्डी अलग टूट जाएगी। अगर इन्हें उड़ना है तो इनको अपने बॉडी का वेट कुछ ना कुछ करके लाइट तो करना ही पड़ेगा। अगर ये लाइट नहीं करेंगे, समझो बात को, अगर ये लाइट ना करें तो क्या हो, अगर ये लाइट नहीं करेंगे तो भारी रहेंगे और कभी उड़ नहीं पाएंगे। तो ये अपने शरीर में बहुत सारे ऐसे मॉडिफिकेशन करते हैं बच्चों, जिससे इनका शरीर जो होता है ना वो गजब का लाइट वेट हो जाता है। समझ में आई बात? जैसे ही क्या करते हैं, सबसे पहले ये अपनी हड्डी को ही खाली कर लेते हैं, ठीक है, ये अपने बोन को ही हॉलो कर लेते हैं, तो कोई टेंशन ही नहीं। तो सबसे पहले what they will do, they will make the hollow bone. अब अगर हॉलो बोन रहेगी तो बॉडी का वेट जो है वो लाइट रहेगा, तो कोई टेंशन ही नहीं है। दूसरी, बहुत सारी हड्डियां अलग-अलग होती हैं तो बड़ा वजन रहता है। We have so many हड्डीज which make the body weight. अब अगर तुम कोई हड्डी फ्यूज कर लो, सारी हड्डियां जोड़ लो, तो वो एक हड्डी हो जाएगी। अब अगर तुम्हारे पास किसी जगह की पांच हड्डी है, उसको जोड़ के तुमने एक हड्डी बना ली, तो वेट तो रिड्यूस हुआ कि नहीं हुआ? तो ये अपने शरीर में बहुत सारी हड्डियों को आपस में जोड़ लेते हैं। आई बात समझ में? ये अपने शरीर में बहुत सारे हड्डियों को क्या करते हैं, आपस में जोड़ लेते हैं, जिससे बॉडी का जो वेट होता है वो काफी कुछ रिड्यूस हो जाता है। और हॉलो बोन्स तो हैं ही इनके पास। अच्छा, अगर तुम ये सोचते हो कि दे हैव टीथ का भी तो कुछ वजन होगा ना, so they don't have teeth because modified into the jaws is modified into beak.
ओके, तो एंडोस्केलेटन होता है इनका बोनी, ठीक है। इनकी बोन्स को हम न्यूमैटिक बोन्स कहते हैं। न्यूमैटिक बोन्स का मतलब ये है, तो न्यूमैटिक बोन का मतलब है हॉलो बोन्स। न्यूमैटिक बोन्स का मतलब क्या होता है? Hollow bones. They have air spaces in the bone, ठीक है। तो they have air spaces in the bone, तो जिसकी वजह से बॉडी जो है वो काफी लाइट वेट हो जाती है। एक्चुअली मैं ये कहूँ सीधी सीधी बात, तो ये इनको बायोन्सी प्रोड्यूस करती है, तो ये आसानी से उड़ सकती हैं, नहीं, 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 ठीक है ना। So what they will, it will help, किसमें हेल्प करती है न्यूमैटिक बोन्स? खाली हड्डियाँ। ये बॉडी को ना हल्का बनाती हैं, ठीक है। बॉडी हल्की बनेगी तो आसानी से उड़ सकती है। नाउ मेनी ऑफ बोन्स, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनकी बहुत सारी जो हड्डियां होती हैं वो फ्यूज हो जाती हैं, बहुत सारी हड्डियां, जैसे कि क्लैविकल और इंटरक्लैविकल फ्यूज हो जाती हैं। दिस इज द क्लैविकल, ठीक है। ये जो बोन होती है इसको हम ब्यूटी बोन कहते हैं। जिस लड़की की ना ये हड्डी ज्यादा दिखती है ना वो ज्यादा सुंदर होती है, हालाँकि ऐसा नहीं होता है, ठीक। पर ये जो हड्डी है it is the beauty bone, clavicle कहलाती है ये। और ये जो हड्डी रहती है ये जनरली क्या कहूँ मैं आपको कि ये आपको सुंदर दिखाने का काम करती है। इनके बेचारों में ऐसा कुछ नहीं है। इनके इनकी जो क्लैविकल और उसके पीछे वाली इंटरक्लैविकल हड्डी होती है, दिस इज द क्लैविकल, ठीक है। वो क्या होती है ना, आपस में जुड़ जाती है, ठीक है। और जुड़ने के बाद आपको मैं बताऊं कैसा स्ट्रक्चर बनाती है, ये बनाती है कुछ ऐसा स्ट्रक्चर, सब कुछ मिटा दे रही हूँ, ध्यान से देखिए। ये ऐसा स्ट्रक्चर बनाती है, लुक एट दिस, ओके। तो ये ये क्लैविकल और ये इंटरक्लैविकल यहाँ पर आके जुड़ गई ये, ठीक है। तो ये जुड़ गई, तो इसको आप पता क्या कहते हैं, विश बोन, फर्क्यूला कहते हैं इसको आप, इसको आप विश बोन कहते हैं। विश बोन कैसा क्या क्यों कहते हैं कि इधर से पकड़ लो, इधर से पकड़ लो, जो सबसे पहले तोड़ के अपने हाथ में लेगा उसकी विश पूरी होगी। हाँ हाँ हाँ, हालाँकि ये बहुत ही फनी थिंग है, पर ऐसा ही है, मैं क्या करूं, ठीक है। तो ये वी शेप की आपको दिखाई दे रही है, इसे आप wish bone, V bone, merry bone कहते हैं, या इसको आप वी शेप की फर्क्यूला बोन भी कह सकते हैं। Actually it is the joining of the clavicle and interclavicle bone, ठीक है। तो खींचना, अगली बार जो पहले खींच लेगा उसकी विश पूरी हो जाएगी, ठीक है। आ जाओ। तो इससे क्या होता है कि साइज छोटा हो जाता है, वेट कम हो जाता है, एरिया कम हो जाता है, तो उसकी वजह से ये जो है आसानी से उड़ सकती है। नाउ नेक्स्ट थिंग देखेंगे अगर आप, दूसरा फ्यूजन, अच्छा इंपॉर्टेंट है ये, ओके इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट कर दे रही हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ये नीट में आ सकता है, फिर मुझे बोलना मत कि मैडम आपने बताया नहीं था, क्योंकि बता तो मैं सब कुछ देती हूँ, उसके बाद भी बोलते हो बताया नहीं था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपसे नीट में पूछा जा सकता है विश बोन के बारे में, ये याद रखना, ठीक है। अगला जो है ये भी क्वेश्चन आ सकता है नीट में, ध्यान से समझेंगे बिल्कुल, नजर हटी और जहाँ दुर्घटना घटी फिर बता बोलना मुझे। सिनसैक्रम, देखिए इनके में एक और मॉडिफिकेशन क्या है कि इनके जो ना जो रीढ़ की हड्डी होती है, we have so many types of vertebrae into our रीढ़ की हड्डी। एक होती है गर्दन वाली हड्डी सर्वाइकल, फिर छाती जो ये चेस्ट होता है इसके पीछे पे ये जो छाती के पीछे वाली जो रीढ़ की हड्डी है इसको कहते हैं थोरेसिक, कमर की जो होती है इसे कहते हैं लंबर, और उसके बाद होती है सैक्रल, उसके बाद होती है कॉक्सिक्स कह सकते हैं। ये सब जो है ना फ्यूज हो जाती हैं, ठीक है। कौन कौन सी फ्यूज हो जाती हैं? सैक्रल, लंबर और थोरेसिक। ये फ्यूज होकर एक स्ट्रक्चर बनाती हैं जिसे आप कहते हैं सिनसैक्रम। क्या कहते हैं इसको आप? सिनसैक्रम। ये भी क्वेश्चन जो है ये नीट में आ सकता है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन जो है ये नीट में आ सकता है। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, ठीक है, ध्यान से देखो कि ये आपको समझ में आया कि एंडोस्केलेटन बोनी है, आपको विश बोन बता दिया मैंने, सिनसैक्रम बता दिया, it is a fusion of so many bones. अगली चीज देखेंगे, मिटा रही हूं मैं, आ जाओ। ये है फर्क्यूला, ठीक है, this is the furcula. अब मेरी बात को ध्यान समझना, sternum, look at the sternum, ठीक, sternum, what is the sternum? आपकी बॉडी में जो मिडिल वाली हड्डी होती है जिसे पसलियां जुड़ी रहती हैं उसको कहते हैं स्टर्नम। आप समझना, स्टर्नम के पास ना एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है which is called as keel. I don't know इधर कील बनी नहीं है, पर इसके पास ना एक स्ट्रक्चर होता है जिसे आप कहते हैं कील। अब कील गाड़ना नहीं है कि कील जो है ठोकने वाली है, no, they have special structure called as keel. आपको पता है कील करती क्या है? कील जो होती है ना उस वो जोड़ती है फ्लाइट मसल्स को। क्या इसको जोड़ती है बच्चों? फ्लाइट मसल्स को। फिर से मेरी बात को समझेंगे, ध्यान से देखो, देखो sternum, what is a sternum? Sternum is the middle bone present into the chest of the bird and even as well as in human only. तो स्टर्नम क्या करता है? स्टर्नम के पास एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है which is called as keel. Keel जो होता है ना ये फ्लाइट मसल्स को जोड़ने में मदद करता है, ओके, तो जिसकी वजह से जो आपका ये एरिया है वो आसानी से मूव कर सकता है जब आप फ्लाइट करते हैं। तो ये हमेशा याद रखना कि जो पक्षी उड़ नहीं सकते उनके पास कील नहीं होता, समझ, क्योंकि फ्लाइट मसल अटैच करता है, फ्लाइट मसल ही नहीं अटैच होगी तो उड़ोगे कैसे, खाक, ठीक, तो इनके पास कील नहीं होता। लुक एट दिस रिब्स। अच्छा और देख लें थोड़ा सा स्ट्रक्चर और देख लेते हैं, okay. So they have mandible, जबड़ा है, they have lower mandible but the jaw is modified into the चोच, ठीक है, तो जो जबड़ा होता है वो मॉडिफाइड हो जाता है चोच में। दे हैव स्कल, ठीक है, किसी पक्षी को कमजोर नहीं समझना है। दे हैव सर्वाइकल वर्टिब्री, गर्दन वर्टिब्री, फर्क्यूला मैंने अभी आपको समझाया, स्टर्नम आपको समझाया। दे हैव रिब्स, रिब्स जो होती हैं वो बाइफिड होती हैं, बाइफिड अपनी भी हैं, दोनों साइड से कुछ ना कुछ जोड़ सकती हैं, ठीक है। तो सपोज that कि रिब्स है तो इस साइड से भी वो कुछ जोड़ सकती है, इस साइड से, उसे कहते हैं bifid, okay. Now they have radius ulna, ठीक है, आपके पास है कि नहीं है। दे हैव ह्यूमरस, ठीक, दे हैव ह्यूमरस, ओके, ये कहते हैं ह्यूमरस इसको। दे हैव कार्पोमेटाकार्पस फेलेंजेस उंगलियां, दे हैव फीमर, मतलब कुल मिला के दे हैव सो मेनी हड्डियां। ये हड्डियां आपके नीट में नहीं पूछी जाएंगी, जो पूछा जाना था वो मैंने आपको बता दिया है, जैसे कि सिंसैक्रम बता दिया, जैसे कि न्यूमैटिक बोन बता दी, विश बता, विश बोन बता दी, फर्क्यूला बता दिया, कील बता दिया, बाइफिड रिब्स बता दी। अब क्या मेरी जान लोगे क्या? सब तो बता दिया है मैंने। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आगे देखें, कोई टेंशन इसमें तो नहीं ना। एंडो एक्सोस्केलेटन, एक्सोस्केलेटन के नाम पर क्या होता है? They have so many feathers, beautiful feathers, okay. Digestive system, system पे आ रहे हैं हम लोग, कोई टेंशन परेशानी तो नहीं। अच्छा एक चीज मैं और आपको बता दूं कि जो Aves है ना वो कहाँ से आए? वो आए जुरासिक पीरियड से। जुरासिक पीरियड के बाद ही Aves का डेवलपमेंट शुरू हुआ है, समझ में आई बात? तो आपने जुरासिक, जुरासिक पार्क है ना, ये मूवी देखी भी होगी। तो जुरासिक पीरियड के बाद से ही मेनली Aves का जो है डेवलपमेंट शुरू हुआ है, ये चीज़ अपने को याद रखना है, ओके। नाउ आगे बात करते हैं क्रॉप डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें। डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत जो है तो एक्सक्लूसिव है बच्चों, मतलब एक्चुअली बहुत अच्छा है, मैं तो कहूँ एक्सक्लूसिव क्या कहूँ, आ, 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 डाइजेस्टिव सिस्टम का कहीं लगाया तो ये रहा, आ जाओ। डाइजेस्टिव सिस्टम देखो, कभी आपने, कभी आपने बेचारे कभी किसी पक्षी को खाते देखा है, बेबी को फीड कराते देखा है? मे बी यहाँ पे मैंने लगाया हो, लुक एट दिस। कभी आपने बड़े पक्षी को अपने बेबीज को खाना खिलाते देखा है? देखो अपनी चोच को उसकी चोच में घुसेड़ देती है, ठीक है। अच्छा, हमेशा आप देखना कि कोई भी पक्षी जो होता है ना वो कंकड़ बिनता रहता है, ठीक है। मैडम हमने तो कभी नहीं देखा, अरे देखो, समझ में आई बात? आपको क्या लगता है कि पक्षी कंकड़ नहीं बिनता? पक्षी कंकड़ बिनता है, समझ में आई बात? तो देखो कि पक्षी जो होते हैं ना कंटिन्यूअसली चुगते हैं कंकड़ को, ठीक है, चुगते हैं कंकड़ को। अब इनके पास बेचारों के पास कोई दांत तो है नहीं, ठीक है, दे डोंट हैव टीथ। अब ऐसा है कि टीथ है नहीं तो खाने को तो चबाना ही नहीं है, उसको कैसे छोड़ेंगे अपन? तो खाने को तो चबाना बहुत जरूरी है। क्या करें बताइए, आपका, आपके पास कोई ऑप्शन है ठीक करने का? बताइए मुझे। देखिए क्या करते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम का, पहले मैं एक इमेज लगा देती हूँ, ओके। सो ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल मुर्गा है जिसका नाम है सोहन, ठीक है। अब अगर आप सोहन को देख रहे हैं तो Sohan has the oesophagus, you also have the oesophagus, कोई प्रॉब्लम तो नहीं इसमें। तो हम दोनों के पास, सोहन के पास भी ईसोफेगस है और अपने पास भी ईसोफेगस है। अब ये सोहन जो है ना, ये बड़ा ही चालाक मुर्गा है। ये क्या करता है, ये हमेशा चुगता रहता है, चुगता रहता है, चुगता रहता है। साथ में जब ये दाने चुगेगा ना, चुगेगा तब ये साथ ही साथ क्या ले लेगा, पत्थर भी ले लेगा। एक्चुअली हम, मैं आपको जो समझाना चाह रही हूँ वो मैं समझाना चाह रही हूँ इस स्ट्रक्चर के बारे में जिसका नाम है गिजार्ड। गिजार्ड के बारे में आपको पता है मैंने कहाँ पढ़ाया था? गिजार्ड के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था कॉकरोच में, जो मैंने ऑर्थ्रोपोडा पढ़ाया था। मैंने आपको बताया था कि उनके पास ना काइटिनियस ऐसे टीथ लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, तो खाना आता जाएगा खच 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 ऐसा ऐसा वो पीसते जाएँगे। पर ये जो बेचारे हैं ना, बेचारे अपने सोहन बेचारे बच्चे, इनके पास ऐसा कोई टीथ नुकीला स्ट्रक्चर नहीं है इनके गिजार्ड पे। तो अब ये जो भी खाना लाते हैं तो पीसेंगे कैसे मेरे लाल, कैसे पीसेंगे बताओ मुझे। तो ये क्या करते हैं कि ये जो है पत्थर चुग लेते हैं, पत्थर चुग के ना ये गिजार्ड में ऐसे भरे हुए रहते हैं। अब जैसे ही कोई खाना आता है ये पत्थर जो है क्रश करके क्रश कर करके क्रश कर करके क्रश कर करके उसको पीस डालते हैं, तो कोई टेंशन ही नहीं है। तो क्रश करके जो है पूरा पीस डालेंगे, तो कोई इनको टेंशन वेंशन तो है नहीं, ठीक। तो पत्थर आपको समझ में आया कि क्या करते हैं, पत्थर निगल लेंगे, गिजार्ड में जो है तो स्टोर कर लेंगे, गिजार्ड के पास कोई नुकीला पैर स्ट्रक्चर है नहीं, तो पत्थर खाने, पत्थर ही खाने को पीसने का काम करते हैं। नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर में आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, नीट में ये क्वेश्चन आ सकता है, हर समय बताती हूँ नीट में ये क्वेश्चन आ सकता है, फिर भी अगर नहीं पढ़ोगे बेटा तो फिर तो बेड़ा गर्क ही है, ठीक है। तो ये नीट में क्वेश्चन आ सकता है। Now next thing is crop. Oesophagus, look at this. जैसे तुम्हारे बॉडी में स्टमक होता है ना, वैसे इनकी बॉडी में क्रॉप होता है, ठीक। क्रॉप क्या करता है, यहाँ पे खाने को स्टोर कर लेता है, फिर धीरे धीरे गिजार्ड को देता जाता है, कोई टेंशन नहीं, ये देखो ये देखो ये देखो, तो इस तरीके से ये क्या करता है, देता रहता है। अच्छा, एक चीज मैं आपको यहाँ पे और बता दूं पिजन मिल्क के बारे में, ठीक है। कभी कभी पिजन को अगर आपने देखा होगा तो पिजन अपने बच्चों को ना पिजन मिल्क से फीड करती है। एक्चुअली क्या करते हैं, ये वाला जो स्ट्रक्चर है, ये वाला पिजन में, कबूतरों में एक स्पेशल लिक्विड प्रोड्यूस करता है due to the mastication of food या due to the storage of food, not mastication तो गिजार्ड में होता है, तो स्टोरेज ऑफ फूड, जिसकी वजह से एक मिल्क लाइक सब्सटेंस प्रोड्यूस होता है। ये मिल्क लाइक सब्सटेंस इनके मुंह से बाहर आता है और ये अपने बच्चों को जो है फीड कराते हैं। It is called as pigeon milk, it is produced by the crop. Please always remember this, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। तो जो पक्षी होते हैं वो हमेशा अनमैस्टिकेटेड फूड को ही अंदर लेते हैं अपने साथ। तो क्या है, ले लो मुंह में, आ, एक घंटे तक चबाते रहो, कोई टेंशन नहीं। ये बेचारे नहीं चबा सकते, दांत ही नहीं, कैसे चबाएंगे, ठीक है। ये समझ में आया आपको? And they have cloaca, look at this. क्या होता है क्लोएका? अरे मेरे लल्ला, मैं तुम्हें 25 बार बता चुकी। Cloaca is the opening of digestive system, cloaca is the opening of reproductive system and excretory system. तो बहुत सारे सिस्टम जब एक ही ओपनिंग से खुलते हैं तो इसे हम कहते हैं क्लोएका। तो पक्षियों में एक ओपनिंग होती है जिसे आप कहते हैं क्लोएका मेरे बच्चों, तो होती है ये, ठीक है। 25 बार बता चुकी हूँ, एक बार और बता दिया, आगे बढ़े।
Now they have large intestine, they have small intestine, they have gall bladder, but बहुत सारे लोगों में गॉल ब्लैडर नहीं होता, ठीक है। लीवर दे हैव, तो डेवलप्ड कैरेक्टर है कि नहीं इसके। आगे बढ़े, हाँ, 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 डाइजेस्टिव सिस्टम आपको क्लियर हो गया, डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है, क्रॉप है, गिजार्ड है, क्लोएका है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ जाओ अगली बात, रिब्स बाइफिड है, ये पहले अपन ने डिस्कस कर लिया था कि बाइफिड रिब्स क्या होती हैं, जो दोनों साइड से कुछ ना कुछ अटैच करती हैं। आगे बढ़े, रेस्पिरेटरी सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी कोयल को गाना गाते सुना है आपने? अरे सुना ही होगा, आप कोई विदेश से थोड़ी आए अपन लोग जो है हमेशा सुने। कोयल को गाना गाते सुना होगा आपने, पैरट को बोलते हुए सुना होगा, किसी बर्ड को जो है चीची करते सुना होगा, किसी को पीपी करते हुए सुना होगा। तो there are so many birds जो कि अलग-अलग प्रकार की आवाज़ करते हैं। ह्यूमन बीइंग को कभी सुना है आवाज़ करते हैं? और तुम तो रोज ही मुझे सुनते हो, गला फाड़ती ही रहती हूँ मैं। तो जैसे ह्यूमन बींग्स होते हैं, तो ह्यूमन बींग्स के पास आवाज़ निकालने के लिए क्या है, उनका स्वर कंठिका called as larynx. We have larynx to do the चाय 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 चाय। What they have to do the chichi and pee pee? They have syrinx. We have larynx and they have syrinx. Very important question, NEET में आ सकता है। मैडम आप इलेवन ट्वेल्थ बोर्ड की बात नहीं करते, बेटा नीट पढ़ लोगे तो इलेवन ट्वेल्थ में किसी का बाप भी नहीं रोक पाएगा तुम्हें, ये चीज याद रखना, ठीक है। सो स्पॉन्जी लंग्स होता है इनका, ठीक है। वी, uh, स्पॉन्जी लंग्स होता है जो इनकी बॉडी लाइट बनाता है, ठीक है। रेस्पिरेटरी सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो एक चीज मैं आपको और समझा देती हूँ। देखो सपोज that कि ये कोई बर्ड है, ठीक, हालांकि I am not able to make so good bird, पर ठीक है, ये बर्ड का अंडा ही समझ लो। अब ये कोई बर्ड है, ध्यान से देखो इधर, ये मिटा देती हूँ, नीट में आएगा, समझ जाना नीट में आएगा, ठीक है। चलो आओ देखो, अब यहाँ पर इसका हम लोग बना लेते हैं एक लंग्स, ठीक है, ये हो गया इसका लंग्स, एल लिख रही हूँ, ठीक है। अब समझना तुम लोग मेरी बात को, ओ ओ ओ, ये इनका एक एयर स्पेस है, ये इनका दूसरा एयर स्पेस है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ये इनका तीसरा एयर स्पेस है, ठीक है। और बना लूँ क्या, ठीक है चलो इतने काफी है, ओके। अब तुम मेरी बात को ध्यान से समझना जो मैं बोल रही हूँ। देखो, जब भी पक्षी हवा भरता है, जब भी पक्षी सांस लेता है, तो डायरेक्टली जाए इनके एयर स्पेसेस में जाता है, इनको हम एयर सैक्स भी कह सकते हैं। एक्चुअली आपको मैं बताऊं कि जैसे मान लीजिए कि यहाँ से उसने ऑक्सीजनेटेड हवा ली, let me change my colour, आज ज़्यादा कलर ऑप्शंस नहीं है मेरे पास, पर लेट it be. जैसे मान लो कि इन्होंने ऑक्सीजनेटेड हवा ली, डन, तो पहले ये कहाँ पर आते, एयर सैक्स पे। अब लंग्स क्या निकाल रहा है, डीऑक्सीजनेटेड हवा, ठीक, तो इसी एयर सैक से जो है बाहर जाते हैं। तो कुल मिला के बात ये है कि लंग्स को कभी भी खाली नहीं रहना पड़ता। जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड रहेगा, ये वाला एयर स्पेस जो होगा, एयर सैक होगा, फट से ऑक्सीजन को दे देगा, ठीक है। तो जैसे हम लोग क्या करते हैं, we are doing like this, हम सांस लेते हैं, हम सांस लेते हैं तो हम क्या करते हैं, हम लेते हैं ऑक्सीजन। तो जब सांस लेते हैं तो तुरंत हम सांस छोड़ते हैं। तो जब हम सांस लेते हैं तो लंग्स में फट से हम ऑक्सीजन लेते हैं और फट से लंग्स क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को देता है। यहाँ पर ये ऐसा काम है इनका कि एयर स्पेस में ऑलरेडी ऑक्सीजन भरी हुई है, एयर स्पेस में ऑलरेडी ऑक्सीजन भरी हुई है। जैसे ही लंग्स कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर करेगा, फट से पक्षी सांस ले तो ठीक ले तो रहा ही है, पर फट से जो है ये एयर स्पेस लंग्स को क्या दे देंगे, ऑक्सीजन विदाउट डिले। उधर कार्बन डाइऑक्साइड बाहर होता रहे, ये ऑक्सीजन देते रहेंगे, जिसकी वजह से कंटिन्यूअसली जो पक्षी होते हैं इनमें गैसियस एक्सचेंज चलता रहता है। ये चीज अपने दिमाग में तुम भर के रखना कि जो पक्षी होते हैं ना बच्चों, इनमें हमेशा गैसियस एक्सचेंज चलता ही रहता है बिना डिले, ठीक है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या पढ़ा हम लोगों ने, हमने पढ़ा डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छे से सबको क्लियर हो गया ना, कोई टेंशन नहीं तो उसमें। तो इनमें स्पॉन्जी लंग्स होते हैं, एयर सैक होते हैं, एयर सैक हवा को भर लेते हैं, जिसकी वजह से जो बॉडी होती है वो लाइट वेटेड हो जाती है। जैसे गुब्बारे में आप हवा भर देते हो तो गुब्बारा लाइट वेट हो जाता है, वैसे पक्षियों के साथ भी है, ठीक है। They have sound producing organ called as syrinx, जिसकी वजह से ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप की आवाजें निकालते हैं। इनका स्टर्नम लार्ज होता है, सर स्टर्नम के नीचे एक सॉलिड बेसल पार्ट होता है जिसे कहते हैं कील। ये मैंने आपको बताया कि सपोज that ये स्टर्नम है तो उसके बेस पर एक सॉलिड बेसल पार्ट होगा which is called as keel. Keel से सारी फ्लाइट मसल जुड़ी हुई होती हैं जो कि उसे उड़ने में मदद करते हैं। तो जितना ज्यादा बर्ड उड़ने वाला होगा उसमें कील उतना ज्यादा डेवलप्ड होगा, ये चीज याद रखनी है, ठीक है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं किसकी, चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाँ, सर्कुलेटरी सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, शायद मैंने कभी आपको बताया भी होगा, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, पर क्योंकि बात चली है तो कहां तक जाएगी, दूर तक लग जाएगी। तो एक बार बता दूं, जिन भी ऑर्गेनिज्म में फोर चैम्बर हार्ट होता है, जिन भी ऑर्गेनिज्म में फोर चैम्बर हार्ट होता है, उनके में रीनल पोर्टल सिस्टम डेवलप्ड नहीं होता, उनके में हिपैटिक पोर्टल सिस्टम डेवलप्ड होता है। Please always remember this. क्या बोला मैंने? जिन भी ऑर्गेनिज्म में फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है उनमें कभी भी रिनल पोर्टल सिस्टम डेवलप्ड नहीं होता, उनके में हिपैटिक पोर्टल सिस्टम डेवलप्ड होता है। What is the hepatic portal system? हालांकि मैंने आपको पढ़ाया है सर्कुलेटरी सिस्टम में, हिपैटिक पोर्टल सिस्टम में मैंने आपको ये बताया था कि जो इंटेस्टाइन होती है, ध्यान समझो, हिपैटिक पोर्टल सिस्टम में मैंने आपको क्या समझाया था, मैंने आपको समझाया था कि आप जो भी खाना खा के डाइजेस्ट करके अपनी कौन सी इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में ले जाते हैं, वहां से उसके न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब होकर into the hepatic portal vein, not hepatic vein. Hepatic portal vein से पहले जाते हैं लीवर में। Liver is the sorting house of the cell. जो अच्छी अच्छी चीजें चाहिए रहती हैं वो लीवर रख लेता है, जो बेकार बेकार चीजें चाहिए रहती हैं, या मैं ये कहूँ कि जो बेकार बेकार, नॉट अच्छी अच्छी नहीं, बेकार बेकार चीजें लीवर रख लेता है, डिटॉक्सिफाई करता है, और उसके बाद जितनी भी अच्छी चीजें बॉडी को जरूरत है वो हिपैटिक वेन को देता है, हिपैटिक वेन हार्ट की ओर जाती है, ठीक है। तो डायरेक्टली हम हार्ट को नहीं, नहीं देते न्यूट्रिशन, पहले हम लीवर को देते हैं, ठीक है। तो इन हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है, हार्ट, अ, मैंने बताया तो हिपैटिक पोर्टल सिस्टम उसकी वजह से ज़्यादा डेवलप्ड है। आरबीसीज इनकी न्यूक्लिएटेड ओवल होती है, ठीक है। स्कल की बात करते हैं हम लोग, स्कल है इसका मोनोकॉन्डाइलिक, ठीक है। कैसा होता है स्कल? मोनोकॉन्डाइलिक स्कल होता है, एक कॉन्डाइल पीछे से निकला है जिससे वर्टिब्रल कॉलम फंसी हुई होती है, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम हम लोग देखेंगे। एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है इनकी किडनी, ठीक है, okay, they have highly developed kidney, ठीक है, they have highly developed kidney, ठीक है। ये अपने दिमाग में ये बात अच्छे से घुसा लो कि बर्ड्स के पास जो किडनी होती है वही तुम्हारे पास भी है। You have meta metanephric kidney, you have, you have kidney into your abdominal cavity, okay. तो इनके पास मेटानेफ्रिक किडनी होती है, ठीक है ना। They are uricotelic. कभी आपने बर्ड को सूसू करते हुए देखा है क्या? कभी किसी बर्ड को सूसू करते हुए देखा है? नहीं देखा होगा। पॉटी करते हुए देखा होगा पर सूसू करते हुए नहीं देखा होगा। क्यों? क्योंकि इन्हें पानी की बहुत ज्यादा आवश्यकता रहती है। आई बात समझ में? ये इनको अब पानी बहुत ज्यादा चाहिए। अब पानी बहुत ज्यादा चाहिए तो पानी को एब्जॉर्ब करना चाहिए, बिल्कुल एब्जॉर्ब करते हैं। तो ये क्या करते हैं, पानी ना इतना ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेते हैं कि ये जो फीकल मैटर एक्सक्रीट करते हैं वो लिस सा सेमी सॉलिड सा होता है, उसी में यूरिन होता है, जो वाइटिश वाइटिश होता है ना, that whitish whitish into the faecal matter, feet जो आपका गंदगी है, जो इनकी पॉटी है, उसमें जो वाइट वाइट मटेरियल होता है वो उसकी सुसु होती है, ठीक है। तो सुसु पॉटी एक साथ करते हैं क्योंकि इनको पानी की बहुत ज़्यादा जरूरत है, तो ये करते हैं पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो सेमी सॉलिड फॉर्म में अपना एक्सक्रीटर वेस्ट करते हैं। यूरिक एसिड, इनके पास यूरिनरी ब्लैडर नहीं होता, मोस्ट ऑफ द बर्ड्स में नहीं होता यूरिनरी ब्लैडर, पर कुछ में होता है जैसे मुर्गा।
कॉपुलेटरी ऑर्गन भी इनके पास नहीं होता, most of the bird do not have copulatory organ, ठीक है, नहीं होता। नाउ नर्वस सिस्टम की बात कर रहे हैं हम लोग। ब्रेन इनका लार्ज होता है, क्रेनियम होता है इनके पास, वेल डेवलप्ड होता है। We they have cranial nerves 12 pairs, ठीक है। एम्फीबिया में हमने 10 पेयर्स पढ़ी थी, अब यहाँ से रेप्टिलिया में भी शायद 12 पेयर पढ़ी थी। इनके पास क्रेनियल नर्व्स 12 पेयर होती हैं जो ब्रेन से बाहर निकलती हैं। सेंसरी सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। आपको पता है कि कीवी जो होता है ना, ध्यान समझना, आपको मैं एक चीज बताऊं, कीवी जो होता है ना, कीवी का जो सेंसरी सिस्टम होता है, sensory system present into their beak. तो कीवी हर चीज को ना अपनी चोंच से पहचानती है, चोंच से समझती है। आई बात समझ में? नाउ सेंसरी ऑर्गन की बात करते हैं। आईज होती हैं इनके पास, ठीक है, आईज होती है इनके पास, बड़ी बड़ी आंखें होती हैं इनके पास, मोनोकुलर विजन होता है इनके पास, मतलब ये एक बार में एक चीज देखते, देखो लिखा भी हुआ है, विजन, विजन जो होता है इनका कैसा होता है, मोनोकुलर विजन होता है, एक बार में एक ही चीज देखते हैं पर बेहतरीन देखते हैं। आई बात समझ में? एक बार में भैया साहब ये एक ही चीज देखेंगे पर बहुत ज्यादा बेहतरीन देखते हैं, एकदम क्लियर, ठीक है। इनके में निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है आई में, ठीक है, there is a membrane present into the eyes, तो ये आप पानी के अंदर भी आंख खोल सकते हैं, ठीक है। नाउ एक चीज मैं और आपको बताऊं कि इनकी आंखों में ना एक कॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, आईज में एक कॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, आईज में एक कॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है। इस कॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर को हम कहते हैं पेक्टन, ठीक है। They have comb like structure called as pecten, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इनके पास आंख में एक कॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम क्या कहते हैं भैया, पेक्टन, ठीक है। ये क्या करता है, ये पेक्टन आई बॉल को, दिस पेक्टन प्रोवाइड, ध्यान से समझे, this pecten provide nutrition to eye ball. आई मेरी बात समझ में मेरे लाल, ठीक है। तो इनके आंखों में एक कॉम जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं पेक्टन। पेक्टन आई बॉल को न्यूट्रिशन देने का काम करता है। पेक्टन जो है वो और क्या करता है, एकोमोडेट करता है आई बॉल को, मतलब एक परफेक्ट जगह पर रहे इसलिए आई बॉल को क्या करता है, अच्छे से एकोमोडेट करता है, मतलब जगह पे रहो। पेक्टन की वजह से कोई भी पक्षी जो है ना वो दूर तक देख सकता है और क्लियर देख सकता है। ये आपको समझ में आई बात, आईज समझ में आई, पेक्टन समझ में आया, निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन समझ में आई, विजन समझ में आया। अच्छा, कान की बात कर लें थोड़ी सी, सेंसरी ऑर्गन की बात कर ही रहे हैं तो कान को कैसे छोड़ सकते हैं। कान में कोई पिन्ना नहीं, सोचो कोई बर्ड है उसमें इतने बड़े बड़े पिन्ना लगे हुए हैं, ऐसा नहीं होता। पर इनके पास ईयर में एक आ, सीधी सीधी बात करती हूँ, कॉलुमिला कहते हैं इसको, स्टेपिस प्रेजेंट होता है। So they have stapes present into their eyes, ear sorry, ठीक है। तो आपको समझ में आया what is the role of pecten, provide the nutrition. Eyes में टेलीस्कोपिक विजन होता है, दूर तक देख सकती है इनकी आंखें, ठीक है। एक्यूट विजन होता है, जो चाहे वो देख सकती हैं इनकी आंखें। तो आईज जो है इनकी काफी ज्यादा एडवांस होती हैं, कोई दिक्कत इसमें ना। अब अपन बात करते हैं, अच्छा कीवी जो होता है, जो पेक्टन मैंने आपको बताया, ये कीवी में नहीं होता, ठीक है। Kiwi do not have pecten, तो कीवी बेचारी जो होती है वो बहुत ज्यादा दूर नहीं देख सकती। So they have comb like structure called as pecten. Pecten will help in the will give the nutrition to the eyeball, it provide the accommodation of the eyeball into the eye socket. Pecten या सीधी सीधी बात करें, इनकी जो आंखें होती हैं वो दूर तलक देख सकती हैं। इनकी जो आंखें होती हैं वो क्या करती है, एक्यूट विजन वाली होती है, सिंपल देखती हैं, मतलब जो चाहिए वो देखते हैं ना। तो इनके पास क्या होती है, एक हड्डी होती है स्टेपिस, ईयर पिन्ना नहीं होता इनके पास, ईयर है, सुन सकते हैं, ठीक है। ऑल फैक्ट्री ऑर्गन्स जो होते हैं वो लेस डेवलप्ड होते हैं, जबकि आप कीवी की बात करें तो उनकी जो चोच होती है ना, चोच पे होते हैं इनके सेंसरी ऑर्गन, तो ये चोच के माध्यम से सब कुछ पहचान सकते हैं। अच्छा ये हो गया, इसमें कोई स्ट्रेस, कोई परेशानी तो नहीं। अच्छा अब अपन लोग बात करते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। ये वाला हो गया आपका, ये वाला पार्ट, इसमें कोई परेशानी तो नहीं होनी चाहिए। ये वाला मैंने आपको अच्छी तरीके से समझा दिया है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। अगली बात हम क्या करने वाले हैं, अगली बात हम करेंगे रिप्रोडक्शन की। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। कभी कभी तो मैं सोचती हूँ कि कितनी जालिम दुनिया है। क्यों जालिम दुनिया ऐसी है कि ह्यूमन बीइंग को दो दिए ओवरी, ह्यूमन बीइंग को कितनी दी ओवरी, दो दी ओवरी, पर इनको नहीं दी। इनके पास ना राइट वाली ओवरी और ओविडक्ट नहीं होता, दे डोंट हैव राइट वाली ओवरी एंड ओविडक्ट, ठीक है। दे आर मोनोडेल्फिक, ठीक है। ये कैसे होते हैं बच्चों, मोनोडेल्फिक होते हैं। दुनिया बड़ी बेवफा है, बताओ ह्यूमन बीइंग के पास तो दो ओवरी है, इनके पास क्यों नहीं है? वेट कम करना है ना, जब पता है कि रिप्रोडक्शन एक ओवरी से हो सकता है तो कोई दो काय के लिए करना है यार। तो इनके पास एक ही ओवरी होती है, लेफ्ट वाली, राइट वाली नहीं है। So they are monodelphic, okay. Weight को लाइट करना है इसलिए। देखो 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 कैसे खा रहे हैं बच्चे उनके। सेक्सेस जो होते हैं यूनिसेक्सुअल होते हैं, मेल और फीमेल इनमें सेपरेट होते हैं, कोई टेंशन परेशानी। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है। दे आर ओविपेरस, ये अंडे देते हैं, ठीक। ये मेरे ख्याल से ये बताने की जरूरत नहीं थी, पर ठीक है। अच्छा वर्टिब्री बताई क्या मैंने आपको? वर्टिब्री कैसी वर्टिब्री होती है इनकी? हेटेरोसिलस।
हेटेरोसिलस, हेटेरोसिलस, ठीक व्यू है ये। ओके, तो इनकी वर्टिब्री ऐसी होती है, कोई टेंशन परेशानी? ओके, चलो शुरू करें आगे। डेवलपमेंट, डेवलपमेंट इनका डायरेक्ट होता है, डेवलपमेंट डायरेक्ट है, कोई लार्वल स्टेज नहीं है Aves में। पेरेंटल केयर वेल मार्क्ड है, इसका मतलब ये है कि इनके में जो माँ बाप होते हैं, इनके में एग्जैक्टली जो माँ बाप होते हैं ना, वो बहुत सेवा करने वाले, बहुत सेवा भावी होते हैं, ठीक है। तो बच्चे की रक्षा करते हैं, घोंसला बनाने में मदद करते हैं, इनके जो माँ बाप रहते हैं वो बच्चों को फीड कराते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा रेप्टाइल्स में इतना वेल मार्क्ड नहीं है, जबकि इनके में बहुत वेल मार्क्ड है। So birds are warm blooded, homeothermic and endothermic, ये हम लोगों ने पहले पॉइंट में ही बात करी थी। Aves हो गया, मेमेलिया हो गया, पूरे Animal Kingdom में सिर्फ Aves और मेमेलिया, ये दो ग्रुप्स ऐसे हैं, ये दो क्लासेस ऐसी हैं जो वार्म ब्लडेड है, बाकी सब कोल्ड ब्लडेड है, सब, ठीक है। अगली बार जो है तो ध्यान रखना। एग्जाम्पल्स बच्चों, हम लोगों ने वही एग्जाम्पल लिए हैं जो आपके एनसीईआरटी में दिए हैं, क्योंकि वही एग्जाम्पल आएँगे। वैसे तो दुनियादारी के बहुत सारे बर्ड्स हैं, बहुत सारे बर्ड्स हैं, पर आपको वही करना है जो एनसीईआरटी में दिए, क्योंकि एग्जाम्पल एनसीईआरटी के ही आने हैं, ठीक है। एग्जाम्पल में देखिए स्ट्रूथियो ऑस्ट्रिच, ये लार्जेस्ट लिविंग बर्ड होती है, ऑस्ट्रेलियन बर्ड होती है। देखो दे दनादन दे दनादन भागे जा रही है, ठीक है, उड़ नहीं सकती है ये ज्यादा, ठीक है। सबसे बड़ा अंडा होता है इसका। पावो क्रिस्टेसस पीकॉक, ठीक है। अच्छा, पूरे Animal Kingdom में ना वैसे लड़कियाँ बहुत खूबसूरत होती हैं, होती हैं कि नहीं, ये बात तो सब मानते हो ना यार, लड़कियाँ खूबसूरत होती हैं, पर पूरे Animal Kingdom में सिर्फ मोर एक ऐसी प्रजाति जिसका लड़का सुंदर होता है। अब मैडम क्या कहने का मतलब है कि लड़के सुंदर नहीं होते? अरे होते हैं, ये जस्ट कहावत है कि लड़कियाँ सुंदर ज्यादा होती हैं, ठीक है। पर मोर एक ऐसी प्रजाति जिसमें लड़कियाँ थोड़ी कम सुंदर होती हैं, लड़के ज्यादा सुंदर होते हैं, ठीक है। Next is Neophron vulture, okay, so look at this, ठीक है। तो ये वल्चर दिख रहे हैं, I thought कि कोई लोमड़ी है, मैंने ध्यान से देखा तो वल्चर ही थे। चलो आगे की बात करते हैं, थोड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। देखिए सबसे पहले गौर से देखो, गौर से देखो इस आदमी को। इस आदमी का नाम है doctor Salim Ali. He is the birdman of India. दुनियादारी में जितने बर्ड हैं ना, जितने बर्ड, वो सब डॉक्टर सलीम अली ने पढ़े हुए हैं। बहुत सारे डिफरेंट कैरेक्टर्स जो हैं इनने बताए हैं, अ, डॉक्टर सलीम अली ने। अच्छा एक चीज़ मैं और आपको बता दूँ, इधर से मेरे को याद आ गया है क्योंकि रिप्रोडक्शन अभी हमने ख़त्म किया। एग्स कैसे होते हैं, अभी तक हम एग्स के बारे में बात नहीं कर रहे थे, पर क्योंकि Aves हैं इसलिए एग के बारे में बात करते हैं। एग्स जो होते हैं वो माइक्रोलेसिथल होते हैं, ठीक है, ये लिख लेंगे आप, एग्स माइक्रोलेसिथल होते हैं प्यारे बच्चों, और शेल्ड एग्स होते हैं, ठीक है, शेल किसका बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट का। ठीक है, मैक्रोलेसिथल का मतलब क्या होता है? मैक्रोलेसिथल का मतलब लॉट्स ऑफ योक। ठीक है, तो इनके जो एग होते हैं उसमें बहुत सारा यॉक पाया जाता है। एग जो होते हैं वो शेल्ड होते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट के होते हैं। हर दिन रोज ऑमलेट बना के तो खाते ही होगे, तो पता ही होगा कैसे फटफट फोड़ के डालते हैं अपन, तो शेल्ड एग्स होते हैं। अच्छा, ये जो प्राणी हैं ये है एमनियोट्स। ठीक है, कैसे हैं बच्चों? एमनियोट्स हैं। एमनियोट्स रेप्टाइल्स में भी पढ़ा था हम लोगों ने। ठीक है, एमनियोट्स का मतलब ये है कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि इनका जो बच्चा होता है वो एक झिल्ली के अंदर, इवन ह्यूमन बीइंग को भी देखा होगा कि जब अपने बच्चे पैदा होते हैं तो वो पैकेट के अंदर पैदा होते हैं, होते कि नहीं होते? तो ये जो पैकेट होता है ये एमनियोटिक मेम्ब्रेन्स होती हैं, कोरियन, एमनियन, एलेंटॉइस और यॉक्सैक। ठीक है, सो दे आर एमनियोट्स, इनमें एमनियोटिक मेम्ब्रेन्स प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, ट्वेल्थ क्लास में ये आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे, सर्च करिएगा, एमनियोटिक मेम्ब्रेन्स होती हैं। ठीक है, so they have four amniotic membranes, chorion, amnion, allantois और यॉक्सैक। ठीक है, सो ये एमनियोटिक प्राणी हैं। इनके जब बच्चे जो होते हैं, या अंडा आपने देखा होगा कभी, अंडे को छीलते तो एक पतली सी झिल्ली वाइट कलर की ट्रांसपेरेंट छिलती होगी, बॉइल्ड अंडा जब आप देखते होंगे, दे ऑल आर मेम्ब्रेन्स। ठीक है, तो इनका जो बच्चा होता है वो एक मेम्ब्रेन के अंदर होता है, एक या चार मेम्ब्रेन्स के अंदर होता है। ओके, ह्यूमन बींग्स में आप ये पढ़ेंगे, they are called as extra embryonic membranes. Okay, तो दे आर एमनियोट्स, ये समझ में आया आपको? ठीक, चलो आगे बात कर, तो एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। डॉक्टर एग्जाम्पल्स तो हो गए हैं। Doctor Salim Ali, birdman of India. Study of bird is called as ornithology. ठीक है, ऑर्निथोराइकस एक बर्ड का नाम भी है, इसी के नाम पे। Study of bird egg is called as oology. Study of bird nest is called as nidology. Birds are the glorified reptiles. ठीक है, बर्ड्स को ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स क्यों कहा गया? क्योंकि बर्ड, अगर रेप्टाइल्स को आप थोड़ा सा मॉडिफाई कर दें, थोड़ा सा उसको क्या कर दें, एडवांस कर दें, थोड़ा सा उसको बेहतरीन कर दें, तो आपको समझ में आएगा कि actually reptiles are the ancestors of the birds. ठीक है, अच्छा मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ। जब डायनासोर आए ना, ध्यान समझना, जब डायनासोर आए तो उनके पास विंग्स थे पर वो उड़ नहीं सकते थे। क्यों नहीं उड़ सकते थे? क्योंकि उनको पता ही नहीं था कि वो उड़ सकते। बाद में तो उड़ने वाले भी डायनासोर्स आ गए। पहले वो अपने विंग्स का इस्तेमाल ना अपनी रक्षा करने के लिए करते थे, इंसुलिन करने, इंसु, इंसुलेशन करने का काम करता था वो विंग्स।
बाद में उनको ये समझ में आया कि भैया इस विंग से वो उड़ भी सकते हैं, तो उन्होंने क्या किया, धीरे धीरे अपने आप को उड़ना शुरू शुरू किया। पहले वो वजन बहुत ज़्यादा भारी था ना, तो वो ज़मीन से ज़्यादा जल्दी उठा नहीं पाते थे। ज़मीन से नहीं उठा पाएंगे तो बेचारे लोगों को परेशानी होगी, होगी कि नहीं होगी? तो ज़मीन से ना उठाने के, उठा पाने के चक्कर में धीरे धीरे उन्होंने अपने आप के बॉडी में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया and they will converted into the birds. आई बात समझ में? तो इसलिए हक्सले ने कहा कि अगर आप रेप्टाइल्स को थोड़ा सा ग्लोरीफाइड कर दे, थोड़ा सा उनको पॉलिश वॉलिश लगा दे, थोड़ा सा चमका वमका दे, थोड़े से कैरेक्टर मॉडिफाई कर दे, तो बर्ड्स बन जाएंगे। तो actually reptiles are the ancestors of the birds, ठीक है। प्रिन ग्लैंड, प्रिन ग्लैंड को ही हम लोग यूरोपाइजियल ग्लैंड कहते हैं। These are the Shipra Tiwari concept points. Preen gland ये प्रेजेंट होती है टेल पे और इसे ही हम यूरोपाइजियल ग्लैंड कहते हैं, जो कि मैंने आपको पहले भी पढ़ा दिया था। इसीलिए बर्ड्स जो होते हैं हमेशा मुंडी करके ऐसे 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 अपनी करते रहते हैं, ताकि जो भी ऑयल पीछे है वो पूरे बॉडी में स्प्रेड कर सकें, क्योंकि इनकी जो स्किन है वो नॉन ग्लैंडुलर है, ठीक है। आर्कियोप्टेरिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन नीट में आ सकता है, ठीक है, कि Archaeopteryx is the connecting link between the reptiles and birds, ठीक है, रेप्टाइल्स और बर्ड्स की कनेक्टिंग लिंक होती है, ठीक है। अच्छा, मैं आपको बता रही थी कि ऑस्ट्रिच जो होता है, सबसे ज्यादा जो इंक्यूबेशन अंडे का होता है, सबसे ज्यादा इंक्यूबेशन इन्हीं के पास होता है। They have urinary bladder and they have copulatory organ too, ठीक है। तो अभी आप लोगों को मैंने पहले भी पढ़ाया था ना कि कॉपुलेटरी ऑर्गन वैसे तो नहीं होता, यूरिनरी ब्लैडर वैसे तो नहीं होता, पर कुछ बर्ड्स में हो सकता है, जैसे स्ट्रूथियो, ठीक है, इसी को आप ऑस्ट्रिच कहते हैं, तो इन्हीं में कॉपुलेटरी ऑर्गन भी होता है और यूरिनरी ब्लैडर भी होता है, ठीक है। तो ये हो गए बर्ड के general characteristics. I don't think so कि अब इसमें कुछ भी बचा है, सब बता दिया है मैंने ए टू जेड थिंग, ठीक है, सब हो गया, ठीक। So I hope you learn and enjoyed the video. This is it. Aves में इसके अलावा आपको कुछ भी और नहीं पढ़ना है, सब बता दिया, सारे सिस्टम्स बता दिए, एग्जाम्पल्स मैंने वही कंसिडर किए हैं जो एनसीईआरटी में दिए हुए हैं और वही एग्जाम्पल आपको आएंगे। नीट में कौन-कौन से क्वेश्चन जो है वो Aves से आ सकते हैं, पहले मेरी बात सुनिएगा और समझिएगा। पहला क्वेश्चन आ सकता है कि सिरिंग्स, ये आ सकता है, सिंसैक्रम क्या होता है ये आ सकता है, फर्क्यूला विशबोन वी बोन क्या होती है ये आ सकता है, मेरी बोन भी कहते हैं इसको आप। और आ सकता है वार्म ब्लडेड कहाँ से शुरू हुए, तो शुरू हुए टेट्रापोडा Aves से शुरू हुए। फिर और क्या आ सकता है, सवाल क्या आ सकता है बताएंगे मुझे, hollow bones, pneumatic bones. Birds का सबसे एक्सक्लूसिव कैरेक्टर जो है वो इनकी हॉलो या न्यूमैटिक बोन्स ही है बच्चों, जो बोन्स के अंदर बोन को खाली कर देती, हवा भर देती, बॉडी को लाइट बना देती और उड़ने में मदद करते हैं, ठीक है। फिर आ सकता है कि रेप्टिलियन एंसेस्ट्री कौन सी है बर्ड में, so birds have the four four clawed जो है पंजा टाइप का होता है, देखो इनमें चार दिख रहे हैं आपको, और उसके बाद उनमें स्केल्स होते हैं पैर को, जो कि रेप्टिलियन एंसेस्ट्री बताते हैं। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। सो मैंने आपको ये भी बता दिया कि इसमें से आपके लिए क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। सारे सिस्टम्स हो गए, reproductive, circulatory, excretory, everything. We have covered all the things in the class Aves. I hope you learn and enjoyed the video. इसके अलावा इसमें से कुछ भी नहीं आएगा तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, टेंशन मुझे देना है। So see you in the next class with the NCERT booty of the Aves. Thank you so much.